नमस्कार साथियों, यह जो Physical education DSSSB में पेपर 2016 पीजीटी में हुआ था उसका यह लास्ट वीडियो है और मैं आज इस वीडियो में 200 क्वेश्चन को कंप्लीट कर दूंगा। इससे पहले मैं 9 वीडियो डाल चुका हूं, 8 वीडियो डाल चुका हूं, ये नौवीं वीडियो है। तो आप लोग के सामने यह वीडियो देखिए रिप्रेजेंट हो जाती है और वीडियो को अच्छे से देखिए, सब्सक्राइब करिए। क्वेश्चन नंबर 181 है, शॉट इज पुट। कहा है कि shot is put not throw no doubt but what is the aim. कहा है कि shot is put, shot is put का मतलब होता है कि शॉट का मतलब होता है कि गोला और पुट का मतलब होता है रखना और नॉट थ्रो नो डाउट यानी कहा है कि शॉट पुट का मतलब होता है कि रखना, न कि थ्रो करना, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट इसका एम क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, लेकिन इसका उद्देश्य क्या है। तो ऑप्शन नंबर ए है डिस्टेंस, बी है हाइट, सी है स्पीड, डी है वेलोसिटी। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। इसका जो एम होता है वो डिस्टेंस होता है, रखना थ्रो का मतलब तो नहीं होता। ए, कहा है कि गोले का मतलब होता है कि पुट करना, रखना, न कि थ्रो करना, बट इसका जो एम होता है डिस्टेंस होती है। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। क्वेश्चन नंबर 182 है, the null hypothesis, null hypothesis is also known by the name of. जो नल हाइपोथेसिस होती है और नल का मतलब बोलते हैं शून्य, जीरो, हाइपोथेसिस मतलब परिकल्पना। जब हमारी परिकल्पना शून्य होती है तो उसको बोलते हैं नन, नल हाइपोथेसिस। आप लोग को रिसर्च जब वीडियो डालूंगा तो अच्छे से समझाऊंगा, और यहाँ तक कि मैं रिसर्च की वीडियो डाल चुका हूँ, जो भाई नेट की प्रिपरेशन कर रहे हों वो वीडियो देख सकते हैं। आप चैनल पे अगर सर्च करेंगे physical education era by Nagendra Yadav तो आपको पूरी वीडियो हमारी मिल जाएगी। और मेरा एक टेलीग्राम चैनल है Physical education era के नाम से, आप उस टेलीग्राम चैनल को भी टेलीग्राम पे भी सर्च करेंगे तो वहाँ पे सारी वीडियो मेरी पड़ी हैं, आप वहाँ से हेल्प ले सकते हैं। तो नल हाइपोथेसिस की अगर बात करें तो इसमें आता है कि नो डिफरेंस हाइपोथेसिस, मतलब मैं जो अनुमान लगाया और जो रिजल्ट आया उनके बीच जब कोई डिफरेंस नहीं दिखता है तो उसको बोलते हैं null hypothesis. Option number A सही है, no differences hypothesis. Alternative hypothesis option number B है। अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस की बात करें यानी कि जब अनुमान और रिजल्ट के बीच में, अनुमान और जो हमारे प्रोडक्ट प्राप्त हुए हैं उनके बीच में कुछ डिफरेंट मिलते हैं, डिफरेंस मिलते हैं और डायरेक्शन बताते हैं कि कितना है, तो उसको बोलते हैं अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। तो ऑप्शन नंबर इसमें ए सही है। क्वेश्चन नंबर 183 है, in volleyball assistant to the referees is known as. Volleyball में जो रेफरी का असिस्टेंस है, असिस्टेंट माने सहायक होता है, उसको क्या बोलते हैं? कोऑर्डिनेटर बोलते हैं या जज बोलते हैं या टाइम कीपर बोलते हैं या अंपायर बोलते हैं। तो जो रेफरी का असिस्टेंस होता है, सहायक होता है वॉलीबॉल में, उसे अंपायर बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही है। क्वेश्चन नंबर 184 है, which of the following game is most popularly play in the Commonwealth countries. कहा है कि इनमें से कौन सी ऐसी गेम है जो कॉमनवेल्थ कंट्री में मोस्ट पॉपुलर है, ज़्यादातर खेली जाती है। तो वैसे देखा जाए तो फुटबॉल बहुत ज़्यादा कॉमनवेल्थ कंट्रियों में खेला जाता है और कॉमनवेल्थ कंट्री वो होती है जिस पर अंग्रेज़ों का उपनिवेश रह चुका है, अंग्रेज शासन कर चुके हैं, उसी को बोलते हैं कॉमनवेल्थ। उन्होंने एक संगठन बनाया, जिन जिन राज्यों पे, जिन जिन देशों पे उन्होंने शासन कर चुका है उसका एक संगठन बनाया, उसी को बोलते हैं कॉमनवेल्थ कंट्रीज। तो hockey, horse polo, lawn tennis, lawn tennis और क्रिकेट। तो देखा जाए तो इस समय इनमें से क्रिकेट सबसे अधिक खेला जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी सही है। क्वेश्चन नंबर 185 है, सिस्टमेटिक वेट ट्रेनिंग। जो सिस्टमेटिक वेट ट्रेनिंग होती है वो ट्रेमेंडसली रूप से, अधिकतर रूप से क्या डेवलप करती है? Systematic weight training. Systematic weight training का मतलब होता है कि डे बाय डे आपका इम्प्रूवमेंट हो, लोड वर्क लोड बढ़ाते जाएं, तो ट्रेमेंडसली क्या इम्प्रूव करता है? तो क्वेश्चन नंबर एट्टी वन एट्टी फाइव में ऑप्शन नंबर सी सही है, मस्कुलर स्ट्रेंथ। वेट ट्रेनिंग से मस्कुलर स्ट्रेंथ और हाई मसल्स, हाइपरट्रॉफी मसल्स की साइज बढ़ती है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। क्वेश्चन नंबर 186 है, vibrant is a movement carried out on the. Vibrant, vibrant माने वाइब्रेशन करना, हिलाना। Vibration movement carry out on the, किस पे होता है वाइब्रेशन मूवमेंट? जॉइंट पे होगा या बोन में होगा या मसल्स पे या स्किन पे? तो जो वाइब्रेंट मूवमेंट की बात किया है ये मसाज का पार्ट है और ऑप्शन नंबर डी सही है, स्किन पे।
क्वेश्चन नंबर 187 है, the major objective of a research report is to. जो रिसर्च रिपोर्ट होती है, रिसर्च रिपोर्ट मतलब कि फाइनल प्रोडक्ट, फाइनल रिजल्ट। जब रिसर्च रिपोर्ट का मेन ऑब्जेक्टिव, मुख्य ऑब्जेक्टिव, मुख्य लक्ष्य क्या होता है, तो ऑप्शन नंबर ए है enable the researcher to earn a degree. यह रिसर्चर को डिग्री प्राप्त करने के लिए, कमाने के लिए योग्य बना देता है। और B proliferate knowledge by publish it, इसके पब्लिश करने से नॉलेज बढ़ जाता है। और C communicate a set of ideas और फैक्ट। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। यानी कि इसका मुख्य उद्देश्य जो है रिसर्च रिपोर्ट का, वो एक आइडिया और तथ्य को कम्युनिकेट करना होता है। एक सेट आइडिया, एक सेट फॉर्म में, बिखरे हुए फॉर्म में नहीं, एक सेट फॉर्म में आइडिया और तथ्य को कम्युनिकेट करना ही इसका उद्देश्य होता है। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। क्वेश्चन नंबर 188 है, the competitor, the competitor in high jump will take off with off with, मतलब कि अगर कहा है कि एक कंपटीटर हाई जंप में टेक ऑफ किस प्रकार लेता है, एक पैर से, वन फीट से, टू फीट से, और सी है बोथ ऑफ द एबव। तो आप समझ सकते हैं कि जब कोई हाई जंप करता है तो दोनों पैरों से टेक ऑफ तो नहीं ले सकता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही है, वन फीट, एक पैर से ही टेक ऑफ लेता है। क्वेश्चन नंबर 189 है, which of the following sciences propose the law of use and disuse. कहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी, कौन सी साइंस है, विज्ञान है जो प्रयोग और अनुप्रयोग के नियम को प्रपोज करती है, मतलब बताती है। तो ऑप्शन नंबर ए है फिजिक्स, बायोलॉजी, केमिस्ट्री और साइकोलॉजी। तो साइकोलॉजी में लॉ ऑफ एक्सरसाइज को ही यूज एंड डिसयूज का सिद्धांत बोलते हैं और इसे थॉर्नडाइक महोदय ने दिया था। तो ऑप्शन नंबर डी सही है। Question number, question number 190 की बात करते हैं कि The world the world is most popular stimulant drug found in tea, coffee, cola drink, diet pills etc. यानी कहा है कि जो वर्ल्ड में मोस्ट पॉपुलर स्टिमुलेंट ड्रग हैं वह कॉफ़ी और कोला और ड्रिंक में, कोका कोला और कॉफ़ी में और चाय में क्या पाया जाता है, कौन सा ऐसा मोस्ट पॉपुलर ड्रग्स है? तो ऑप्शन नंबर ए है कैफीन, कोकेन, कोकोया और कोक। तो ऑप्शन नंबर ए सही है, कैफीन ही टी में, कॉफ़ी में और कोला ड्रिंक में, डाइट पिल्स में पाया जाता है और निकोटीन तंबाकू में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। क्वेश्चन नंबर, मैं आप लोग को इस वीडियो में चाहे जो भी वीडियो हो अच्छी तरह से समझाने की कोशिश किया हूँ ताकि आपको उसके इर्द गिर्द अराउंड अधिक से अधिक नॉलेज प्राप्त हो। अगर हमारी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करते हैं अधिक मात्रा में तो मैं और मोटिवेट होकर वीडियो आप लोग के बीच लाऊंगा और जब मैं बोर्ड पे क्लास लूँगा तो वाकई आपको विश्वास नहीं होगा या आपको जो चीज़ समझ नहीं आएगा मैं सारा चीज़ क्लियर करा दूंगा, ये मेरा दावा है। मैं अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में बता दूं कि मैं बीपी, बीपीएड, एमपीएड और तीन बार नेट क्वालिफाई हैं और इस समय प्रेजेंट टाइम में सात आठ जॉब के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं और प्रेजेंट टाइम में sports officer की पोस्ट पे जॉब कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 191 है, the location of take off board, the location of take off board from the nearer end the landing area in the triple jump for men shall be. कहा है कि जो ट्रिपल जंप होता है, ट्रिपल जंप तेहरी कूद बोलते हैं हिंदी में ट्रिपल जंप, तो उसमें जो लैंडिंग एरिया से टेक ऑफ बोर्ड होता है, लैंडिंग एरिया जैसे ये लैंडिंग एरिया हो गया, लैंडिंग एरिया और टेक ऑफ बोर्ड ये हो गया, तो ट्रिपल जंप में लैंडिंग एरिया के एंड से यहाँ से और टेक ऑफ बोर्ड की दूरी मेंस के लिए कितनी होती है, तो मेंस के लिए बता दें ये तेरह मीटर होती है। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। और फीमेल के लिए, वोमेंस के लिए जो होती है वो ग्यारह मीटर होती है। तो ऑप्शन नंबर ए सही है, तेरह मीटर इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग। क्वेश्चन नंबर 192 है, trial and error learning is also known as. आप लोग जानते होंगे कि ट्रायल और एरर कौन दिया था, थॉर्नडाइक ने दिया था, बिल्ली पे एक्सपेरिमेंट किए थे। तो ऑप्शन नंबर ए है ऑर्गेनाइज्ड लर्निंग, संगठित सीखना, सेल्फ लर्निंग स्वयं सीखना, सी है इंस्टिंक्टिव लर्निंग मनोवृत्ति सीखना और इनफॉर्मल लर्निंग अनौपचारिक सीखना। तो ट्रायल एंड एरर की बात करते हैं तो सेल्फ लर्निंग। सेल्फ लर्निंग कैसे होगा, अब आपके मन में विचार उठ रहा होगा। सेल्फ लर्निंग का मतलब होता है ट्रायल, यानी ट्रायल करना, भूलना, करना, गलती करना, करना, गलती करना, उससे व्यक्ति आप खुद का सीखना शुरू कर देता है, तो उसको बोलते हैं self learning. Option number B सही है। क्वेश्चन नंबर 193 है, rapid weight loss over 20 to 48 hour can only be attribute. कहा है कि जब किसी व्यक्ति का 24 से 48 घंटे के बीच तेज़ी से वेट कम होता है तो उसका क्या रीजन हो सकता है। एपेटाइट लॉस यानी उसकी भूख ख़त्म हो जाती है। B hard work, hard work के कारण तेज़ी से घटता है। वाटर लॉस के कारण यानी वाटर की कमी के कारण, और डी फास्टिंग, अगर कोई फास्टिंग रहता है तो। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगर 24 से 48 घंटा में तेज़ी से रैपिडली वेट डाउन होता चला जा रहा है तो वाटर लॉस के कारण ही डाउन हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। अब क्वेश्चन नंबर 194 है, तो width of the runway of javelin is, तो बात करें तो इसमें ऑप्शन जो दिया है सब गलत दिए हैं। विथ पूछा है, जो जवलिन का रनवे होता है वो चार मीटर चौड़ा होता है, चार मीटर चौड़ा, आठ मीटर लंबा होता है, तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, इसमें चार मीटर होगा। रनवे विथ चौड़ाई पूछा है, लेंथ आठ मीटर होता है, और जो ये कर्व बनता है यहाँ से वो सेवन सेंटीमीटर का चौड़ा होता है, कर्व जो लाइन होती है सेवन सेंटीमीटर की चौड़ी होती है, और ये पचहत्तर सेंटी सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर निकले रहते हैं साइड में, एक्सटेंड होता है कि आप इधर नहीं जा सकते। तो इसमें कोई ऑप्शन सही नहीं है, इसलिए मैंने बता दिया कि चार मीटर सही है, जो width of the runway of javelin throw. Okay, आशा है कि आप लोग को समझ में आ रहा होगा। और मेरा जो समझाने का शैली है, मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा स्टैंडर्ड न समझाएं, इसलिए कि आपको चाहे भोजपुरी बोलें, हिंदी बोलें, इंग्लिश बोलें, किसी तरह से समझ में आना चाहिए। और टीचर की एक वही क्वालिटी होती है जो कमज़ोर से कमज़ोर को समझा सके। तो मेरा यही ध्येय, हमारा यही टारगेट होता है कि आप लोग को मैं इजी से इजी वे में समझा सकूं। क्वेश्चन नंबर 195 है कि for sociologist physical education is an, कहा है कि समाजशास्त्रियों के लिए शारीरिक शिक्षा एक है। क्या है? जो समाजशास्त्री हैं उनके लिए शारीरिक शिक्षा क्या है, आप समझिए इस तरह। ऑप्शन नंबर ए है लाइफ टाइम एजुकेशन, ये जीवन पर्यंत शिक्षा है, वो कहते हैं कि जीवन पर्यंत शिक्षा है। बी है मोरल एजुकेशन, नैतिक शिक्षा।
और सी है एजुकेशन ऑफ बॉडी, यह शरीर की शिक्षा है। और डी है वैल्यू बेस्ड एजुकेशन। तो ऑप्शन नंबर डी है मूल्य आधारित शिक्षा है। समाजशास्त्रियों के लिए शारीरिक शिक्षा मूल्य आधारित शिक्षा है। ऑप्शन नंबर डी सही है। क्वेश्चन नंबर 196 है, complex carbohydrate are not found in. कहा है कि कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट नहीं पाया जाता है। भाई तीन में तो पाया जाता होगा, एक किसमें नहीं पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए सही है, फ्रूट्स में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट नहीं पाया जाता है, बाकी राइस, ब्रेड और पास्ता में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। अब कॉम्प्लेक्स और सिंपल की बात करें तो कार्बोहाइड्रेट के दो फॉर्म होते हैं, कॉम्प्लेक्स और सिंपल। सिंपल वो होता है कि जिसे खाने से तुरंत एनर्जी, क्विक एनर्जी सोर्सेस प्राप्त हों, जैसे फ्रूट हो गया, फ्रूट जूस हो गया, जैगरी गुड़ हो गया, चॉकलेट हो गया, बिस्किट हो गया, शुगर हो गया और गन्ने का जूस हो गया। ये सब जब आप कोई सी मीठा खाते हैं तो तुरंत आपको एनर्जी प्रोवाइड करता है, इसको बोलते हैं सिंपल कार्बोहाइड्रेट। और कॉम्प्लेक्स जो देर में और देर तक ऊर्जा प्राप्त करता है, प्रदान करता है, उसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। क्वेश्चन नंबर 97 है, which of the following injury you simple can not treat yourself. कहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी इंजरी है जो आप साधारणतः रूप से आप ट्रीट नहीं, उसका इलाज नहीं कर सकते, आप खुद का इलाज नहीं कर सकते। तो आप लोग देखकर क्वेश्चन अनुमान लगा लिए होंगे कि किस प्रकार की इंजरी है जिसे हम खुद नहीं इलाज कर सकते। तो ऑप्शन नंबर ए सही है, फ्रैक्चर, टूटना। फ्रैक्चर को आप खुद इलाज नहीं कर सकते क्योंकि उसको सपोर्ट और अलग ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, बल्कि स्प्रेन और कंट्यूजन और एब्रेशन का इलाज कर सकते हैं। स्प्रेन जो होती है लिगामेंट इंजरी होती है और ये ज्वाइंट पे होती है। और डी है एब्रेशन माने छिल जाना, स्किन इंजरी है, सॉफ्ट टिश्यू इंजरी है। और सी है कंट्यूजन भी सॉफ्ट टिश्यू इंजरी है। यह कंट्यूजन का मतलब होता है नीला पड़ जाना। क्वेश्चन नंबर 198 है, which of the following is a passive form of massage. Passive form of massage, निम्नलिखित में से कौन सा मसाज, मसाज, अब मसाज लिखा है, तो मैसेज लिखा है या मसाज लिखा है? तो which of the following is the passive form of massage, massage का पैसिव फॉर्म कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ये है, ये सही होगा, और बाकी एक्टिव फॉर्म है, योगा हो गया, जॉगिंग हो गया, कैलिस्थेनिक हो गया। ऑप्शन नंबर ये सही है। क्वेश्चन नंबर 199 है, the difference between systolic and diastolic pressure is known as. कहा है कि सिस्टोलिक सिकुड़ना और डायस्टोलिक माने फैलना, सिकुड़ने और फैलने के बीच के अंतर को क्या कहते हैं? बीच के डिफरेंस को क्या कहते हैं? सिस्टोलिक और डायस्टोलिक प्रेशर के बीच के अंतर को क्या कहते हैं? तो नॉर्मली साधारण व्यक्ति का एक सिस्टोल जो होता है 120 बाई एट्टी होता है। ये हो गया सिस्टोल, ये हो गया डायस्टोल। अब 120 में से 80 को माइनस कर देंगे तो 40 आएगा। जब 40 आएगा तो 40 को बोलते हैं पल्स प्रेशर। तो सिस्टोल और डायस्टोल के बीच के डिफरेंस को पल्स प्रेशर बोलते हैं। सॉरी, पल्स, पल्स रेट नहीं, गलत, सी है, ऑप्शन नंबर सी होगा पल्स प्रेशर, पल्स प्रेशर बोलते हैं। तो कोई भी पूछता है कि हार्ट रेस्ट कब करता है, तो हार्ट कोई रेस्ट कब करता है? जब सिस्टोल और डायस्टोल के बीच के अंतर को ही बोलते हैं कि हार्ट उसी समय रेस्ट करता है। ऑप्शन नंबर सी सही है। क्वेश्चन नंबर 200 है और इस वीडियो का और अभी तक का लास्ट 200 क्वेश्चन जो कराए, ये लास्ट वीडियो है और लास्ट क्वेश्चन है। तो आप लोग से मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को शेयर करके सब्सक्राइब कराइए, जो भी भाई Physical education से रिलेटेड प्रिपरेशन कर रहे हों। तो which of the following, which of the two therapies do contrast bath combination. कहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी दो थेरेपी है जो कंट्रास्ट बाथ कॉम्बिनेशन में आती है। कंट्रास्ट मान लो अल्टरनेट, अल्टरनेट बाथ। तो ऑप्शन नंबर ए है डायथर्मी एंड क्रायोथेरेपी। डायथर्मी जो होती है इलेक्ट्रिक से होती है और क्रायोथेरेपी जो होती है ठंडे जल से होती है। और बी है हाइड्रोथेरेपी और एंड थर्मोथेरेपी। हाइड्रो माने जल से और थर्मो माने गर्म, कोई वाटर हो जाए चाहे पाट हो। और सी है क्रायोथेरेपी एंड थर्मोथेरेपी। तो ऑप्शन नंबर सी सही है, ठंडा और गर्म से। क्रायो मतलब ठंडा होता है, थर्मो मतलब गर्म। तो कंट्रास्ट बात का मतलब होता है ठंडा और गर्म। और जब हम इंजरी में यूज करते हैं तो उसका प्रिंसिपल पहले होता है कि पहले ठंडा यूज करते हैं फिर गर्म यूज करते हैं, ठंडा यूज करते हैं गर्म यूज करते हैं। इस प्रकार हम कंट्रास्ट बाथ को देते हैं। और कंट्रास्ट बाथ स्वेलिंग कम करने के लिए दिया जाता है। जब इंजरी, जब चोट क्रोनिक हो जाती है यानी पुरानी हो जाती है, क्रोनिक का मतलब होता है पुरानी, जब चोट पुरानी हो जाती है तो उस समय कंट्रास्ट बाथ दिया जाता है। इस तरह मैं 200 क्वेश्चन को आज कवर किया हूँ और आप लोग से मुझे विश्वास है कि आप लोग वीडियो को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब भी करेंगे और अपने दोस्तों को शेयर करेंगे। Thanks for watching my video.